असलाव आलेकम डिये स्टुटेट्स, वेलकम, xpacademy.com, जहां पर आप step-by-steps HTML उर्दु जबान में सीख रहे हैं डिये स्टुटेट्स, आज के इस लेसन के अंदर में आपको मजीर टेबल के उपर ही काम करता हो दिखाई दूँगा अब आप ये सोचते होंगे पिछले याद 10-12 लेसन से टेबल के उपर ही काम, टेबल के उपर ही काम बेसिकली HTML में ही तो टेबल है, या वेब डिजाइनिक के अंदर टेबल ही तो वो चीज़ है जो आपको आजाए तो आपको वेब के उपर कंट्रोल करना आ जाता है ठीक है, मैं यहाँ पर यह नहीं कहूँगा, आप 100% यहाँ पर कंट्रोल सीख जाते हो, लेकिन आपको मैं यह भी बिताता चलूँ, आप 95% आप काम कर लेते हो, ठीक है, इसके अलावा जो भी काम होता है वो हलका फुलकाफ हो, फिर उसके साथ CSS वगरा यूज़ करनी आएगा, कोडिंग के पर काम करना, आएगा, तो आप वेब के पर काम कर सकते हो, तो ठीक है, चलते हैं, आज का जो हमारा लेसन है, वो मैं आपको पिछले लेसन ने बता दिया था, कुछ यह व्यूव बनाना है, हमारे पास जैसी गैलीज वगरा होती है, उसके पर क्लिक कर करनी है, ठीक है, इसके लिए हम पहले ओपन करते हैं, अपना अगेन ले आउट वर्क, हमारे पास एक और पेज मनेगा भी ले आउट वर्क के लिए, मैं पराने को डिलीट कर देता हूँ, अब वो मेरे पास ले आउट वर्क क्या है, कि मैंने क्या करना आपते पास, यहाँ पर ऐसे बॉक्से बाख बना देने हैं, ठीक है, मैं से कोई color दे देता हूँ यहाँ पर, मैं अगे इस तो color दे दिया, यहाँ पर, ठीक है, एक और boxes मैं देशे pick कर लेता हूँ, यहाँ पर, यहीं कि इस तना क्या होते है, बस आप अपने paper layout याद रखेगा, आपने मस बनान है अपने पास क्योंकि जब तक layout नहीं होगा हमारा काम ठीक नहीं होगा ठीक है इससे ही होता है आपके साथ ने टार्गेट बना हुआ जाता है हमने करना है क्या करना है ठीक है मैं ऐसा करूंगा मैं आपने पास 4-6 4-5 अपने पास ऐसे boxes बना लेता हूं ठीक है यह मेरे पास आप समझ कियोंगे और basic view हमारा यही है मैंने ऐसे अपने पास अपने टेबल पर भी ड्रॉ करने हैं तो हमारा जो आज की जो फाइल है उसका नाम क्या है अब देखते हैं exercise folder में चले जाएं आप और lesson नमर आज जो हम यह नहीं कि आप इसको view वहाँ पर डालना से किए और again हम आ जाते हैं अब भी आपको उरिजिनल व्यू दिखा देता हूं आप डबल क्लिक कर दें अब डबल क्लिक किया आपके पास टिल यह वाली फाइल में जुद है अगें वही center यहाँ पर आए और हमने तर मिडल पे न area है और इस area की जो मेरे पास list बंद रही है वो मेरे पास कितनी बंद रही है 600 तो साथ calculation काम हम करेंगे 600 के अंदर अगर मैं 5 अपने पास बना लेता हूं टेबल बना लेता हूं यहीं कि column बना लेता हूं तो definitely हर एक को आप कितना देंगे हर एक को आप 120 की value देंगे 120 आपका pixels का area जाएगा और बाकी remaining area जो है वो आपके पास setting होती जाएगी लेकिन 120 120 120 का five time पर आप लेकर आएंगे तो अपना आपके इस area को यह cover card डालेगा ठीक ह कैसे cover होगा क्या कुछ होगा यहां इस lesson में देखना है तो again मैं तरह आ जाता हूं यहां पर इंट्रे लगा दिया और मैं tab लगा देता हूं यहां पर ठीक है और table आप बना दें कि मैं आपके सामने ले आता हूं कि आपको बितर दिखाए दें बिल्कल पहले वर lesson की तरह table बना दिया और साथ ने आप border भी शोगर दिया करें border शोगर दें कितना शोगर तो one का मैंने border देती है ऐसे ठीक है और table की width तो आपने यहां पर लाजमी देनी है फिर वही बात है अगर आप उसको नर्मल सा अगर आप उसको बाइक तरफ लेकर आना चाहते हैं तो फिर आप तो फिर आप क्या करेंगे इसको यहां पर जो वैली है वह आप थोड़ी सी कम वैली देते हैं जैसे इसको मैं 590px देता हूं ठीक है और इसी तरह से मेरे पास के दौनों चीज़ इसकी हो चुकी है मेरे पास border हो चुका है मेरे पास red हो चुकी है इंटर कर देते हैं इंटर कर देने के बाद टेबल को close करना must है अब टेबल के अंदर में एक रो बना देनी है अब वो रो क्या है मेरे पास टी आर और इसको भी आपने close कर देना है टी आर के थुरू ठीक है इंटर कर देते हैं अब हमें यहाँ पर कुछ करने के हैं हमने अपने यहाँ पर करने हैं अपने पास कुछ कॉलम बनाने हैं मींज के अगर मैं आपको यहाँ बदाता चलू हम टेबल बना चुके हैं हम यह रोब ना चुके अब हमने वान टू थ्री फोर ठीक है चलें यह डिजाइन पोर कॉलम अपने पास अम क्रिएट करते हैं तो इसके लिए वन टू थ्री फोर है हम भी चलेंगे वार की बनाने को चुश aids कर ते हम लेकर चलते हैं अपने प्रोजेट और यहां पर आजाते हैं हम टाइप करें which का मैंट्रोल्रैस मैं यहां से आपको यही पिक्चर यू useful यूज करना चाहाएं जो यहां पर इसने क्यों ही है गेज वगरा की वाल पेपर जो भी कुछ है लब लब आप इधर आजाएं यहां पर है copy location यहां पर होगा copy link location इसके पर आप click कर डालें आपने click कर दिया है और copy link location होने के बाद आप वापस आपने इस एरिये पर आजाएं यहां पर ऐसा आप हरकिस नहीं कीजिएगा यह जिस्ट मैं इस lesson के लिए कर रहा हूँ और src इसको बने दे दिया value यहां पर देने के बाद इसको paste कर देता हूँ control हम एस कर देते हैं और देखते हैं कि हमारे पास image की location भी आई है कि नहीं आई है कि मुझे code दिखाए नहीं दे रहा है कि इस image का नए हमारे पास image की location नहीं आई है तो हम जो करने चाहते हैं वो fail होगे उसमें चले हम अपना वही उपर template वाली जो हम picture यूज कर रहे हैं कि यह वाली इबाउट वाली को ठीक है इस image का आप दर से उठा लें यहां से यहां तक आजे control c कर दें और यहां बें जाकर उसको आपके पास तूणना पड़े गए रिया मेरे पास किदर गया यह रहा है ठीक है नहीं यह उपर है इसे पेस कर डाले पेस आपने कर दिया पेस कर देने के बाद आपके पास जूर इसकी विट है वह भी डिफाइड नहीं कर चलें चलें वह डेंए कंट्रोलियर कर दें यहां पर आ जाते हैं और यहां पर आने के बाद मैं इसको उपन कर देता हूँ यह मेरे पास ले-वट रहा है इसको रोगने कर आगए को आप अब इसकी मज़ीद सेटिंग आप बनाते हैं जब तक सेटिंग नहीं होगी उस सब्सक्राइब निकलेगा मैं इसको जो है यहां पर इस टीडी को कुछ दिर के लिए एंड कर देता हूँ यहां पर देखते हैं अब देखते हैं कंट्रोल एस किया है ने कंट्रोल एस करने के बाद वापस अब अधर आ जाएं और रिफैश्ट कर डालें तो देखिए आखे आखे पस यह एक पिक्चर बनी आ गई अब सबसे पह पुल है ये ठी डी है आपके पास ठीकर इधरी ऐसे कहते हैं वी लाइट वी लाइन वी लाइन फिकल दू अवसके देदें यहां भu तप आप इसको दॉफ तिस मियां करदें कर दें कांट्रोल एस कर दिन के पाद शाल कर दिगम एधर आ जाएं और फद्रश्बिया यहां पर आजाएं और यह हमें इस टेड़ी को टॉप पर लेकर जाने हैं और रिफेश्ट कर डाले देखते हैं क्या मस्टेक हो रही है यहां पर आजाएं और यह से रिफेश्ट कर डाले ठीक है तो अब हमने इसके पास कुछ इदर स्टेप करने हैं मुझे कितने स्टेप चाहिएं यहां पर 1,2,3,4 स्टेप चाहिएं और इन सब की जो में वैल्यू देना चाहूंगा वह अब आप आपने पास इनकी वैल्यू को कल्कुलेट करेंगे अब आपने पास कल्कुलेटर निकाले आपके पास जो एरिया है वो हो के पास 590 का आपके पास एरिया है ठीक है? आपके पास 590 का एरिया है और यहां पर आपको 4 पिक्चर चाहिएं each row में आप डिवैडेट भाई 4 करदें से तो हमारे पास value जो आगयों कितनी हैं आग यह मेरे पास 147 की मेरे पास width की define कर रहे हैं तो आप क्या करें Each यहां पर आजए जितनी यह आपकी पास आपकी td है इसको आप width दे दे आपके width दे दे इस तरह से आपकी पास आपकी setting की जाती है width दे दे और इसको आप define कर दे 147 pixels आप इसे ले दे ठीक है इसी तरह से अगेन आप नहीं TD आप यहां पर ले लेते हैं, इसको भी आप ली दे देते हैं, TD, width, width, equal to, आप से देते हैं, 147, और यहां पर आ जाएंगे, और TD को आप ले लेते हैं, क्योंकि मुझे यहां पर कितने चाहिए, मैंने इसको 4 भी डिवाइड किया है, ठीक है, तो मैं अभी 3 ले, 2 ले चुका हूँ, 2 मुझे और चाहिए, तो अब आप क्या करें, इसी आखर वाले को भी बार बार कापी कर डालें, जो आपने यह लिया ह CTRL C कर दें, 3 और यह 4 में इदर ले लिए अपने पास, ठीक है, और इनके अंदर आप कुछ भी, at the time, कुछ भी आप इनके दर टाइप कर दें, यह रहा मेरे पास, इसना से मुझे confirm भी हो जाएगा, मेरे पास TD कितना है, 1 TD मेरे पास ही रहा, दुसरा TD मेरे पास ही रहा, ती 2, 3, 4 बने वा चुके है, अब इस पिक्चर की जो मेरे पास width है, definitely जब मेरे पास value आ जाती है, आपर 147 की आ गी है, तो मेरे पास की जो पिक्चर है, यह भी 147 के ender रहकर आने चाहिए, तो मैं इसको width देता हूँ, width में चला गया, equal to, और यह बने लगा दें, इसको देता 5 की value से sign कर देता हूँ, ठीक है, 145 और PX एक्स में से देता हूँ, width को, आपस अब धर आ जाएं, और F5 प्रेस कर दे, आपने F5 प्रेस किया, आपके पस देखेंगे कि चैसे आ चुकी है, अब इसको middle पे लाना है मैंने, ठीक है, middle पे लाने के लिए क्लिए क्या करूँगा तो आप अपने पास, इधर align में आएंगे, tdk align में आ जाएंगे, align, आप देखें कर देनी है इसको, center, हमेशा ये center में रहे, इसकी alignment भी क्या हो, देखें कर रिफेश करें, तो आपके पस क्या रहेगी, center में रहेगी, तो इस तरह से आपके पास देखें, 123, अब हम क्या क कर लेते हैं, अपने पास pictures अपने पास कुछ collect कर लेते हैं, अब मैं आप को सबसे पहले कोई बड़ी picture है, उसका में thumbnail मनाने का method बताने जा रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि आपको शायद ये use करना पड़े, आप अपने पास जब गैरली बिनाएंगे, तो definitely अपने पास आप ब मेरे पास इसका view आ रहे है, ये हर एक website के अपने अपने तरीके के मताबग होगा, method के मताबग होगा, वो आपको picture किस तरह से आपको define कर रहा है, ठीक है, इसे click कर देता हूँ, मुझे इसकी full image चाहिए, मेरे पास इसकी full image आ रही है, अब अब इसको copy करें अपने पास, मैं इसको right click किया, मैं इसको save as कर देता हूँ, और मैं इसकी desktop पे लेकर आ जाता हूँ, ठीक है, मैं, desktop पे लेकर आ गया, मेरे पास desktop पे आगी होगी है, मेरे पास इसकी desktop पे पड़े हूँ, मैं इसको right click किया, open with, मैं इसको अपना era photoshop में open करना चाहूँगा, ठीक है, तो right click करें, open with, choose program में आ जाएं, और photoshop इसे दे रहे हैं, आपके पास photoshop का होना है, इसलिए ज़रूरी है, मेरे पास या चुकी है, picture मेरी, ठीक है, अब आप, याद रखेगा, आपके पास जो area है, वो आपके पास कितना है, यहाँ पर 147 का है, ठीक है, और आप picture जो दे रहे हो, आप picture को जो size दे रहे हैं, वो भी आपको confirm होना चाहिए, उसके लिए 145 दे रहे हो, तो हम इसके अगर height 145 करते हैं, देखते हैं, हमारे पास फिर क्या इसकी value बनती है, height में इसको 145 ही देता हूँ, क्योंकि जब मुझे picture बनानी है, तो मुझे फिर यह त्वाव जी से confirm होनी चाहिए, इदर आ जाएं, और इसको refresh कर दे, तो 145 की इसकी भी height आ रही है, तो यह चीज मुझे चाहिए, तो मैं क्या करूँगा, सबसे पहले यहाँ पर आके, अपने पास एक image ले लेता हूँ, इसकी value लेता हूँ, 145 pixels, और 145 pixels, याद रखे का यहाँ पे pixels का होना ज़रूरी है, क्योंकि मुफतलित values होती है, देख ल जाएं, और आके पास image की value है, यहाँ पे, और देखें, आके पास जो value लेता है, आके पास बड़ी value होगी, मसलिन यहाँ पर रहा है, कितनी 28, 58 है, यहाँ पर कितनी है, बड़ी value उपर बड़ी आ चुकी है, तो आप इदर type करतें 145, ठीक है, और यहाँ पे click कर डालें, यह इसका view बन रहा है, और zoom कर दें ख्रोसा, यह कुछ आपको ऐसे दिखाए दे रही है, आपने करना क्या है, अपना 145, 145 को gain आपने यहाँ पे, इदर आ जाए, control A लगा दें, और इसको ठाके देल ले जाए, यह, यह आपको चाहिए अरिया, control C कर दें, जो आपको एरिया च कर सकते हैं, सिर्वेस वेब करेंगे, तो आपको पस जिफ्ट आ जाएगी, तो जिफ्ट जो होती है, बेस्ट आप्शन है, वेब के लिए, मैं जिफ्ट पे क्लिक कर देता हूँ, ठीक है, यही व्यू चाहिए, सेफ कर देते हैं, कहां में मुझे सेफ कर देना है, जाएंगे, तो अब देखते हैं, क्या हमारे पास, यह तुमाम चीज़ें, हमारे पास आ चुकी है, आप इदर चले जाएं, गैली आ चुकी है, और इसके अदर वन के नाम से छोटी सी पिक्चर वेरे पास मुझूद है, मैं इस पिक्चर को कॉपी कर लेता हूँ, इसका न देखते हैं, इदर आएं, और रिफेश्ट करते हैं, तो देखें, आपके पास आपकी यह यह लीबिल कर आ चुकी है, परफेक्ट बन कर आ चुकी है, इस तरह से मैं इसी इमिश को कांटिन्यू करूँगा, बार बार कॉपी करूँगा, मैंने आपको मैथिल बताना था, उ करते हैं, और यह जदर S लगाया हुआ है, इस तरह से डवली जदर लगाया होगा, आपके अधर भी कंट्रोल वी कर दें, इस को भी आप कंट्रोल वी कर देने के बाद आप इदर आ जाएं, और रिफेश कर दे, तो देखें, जैसे मैं यह रिफेश्ट किया, मेरे पास यह यह मेरा area ready हो चुक है one two three four pictures है अब definitely जब आपके पास मुफ्तलिफ pictures होगी तो यह आपके पास अपना view perfect करता चलेगा वापस मैं आ जाता हूं again यहां पर आप टाइप करते हैं आपके पास जो आपका गैली का है वो start area है यह मैंने shift press किया और यह जार्मन हो लेगा आज चुता और अधर आ जाएं फिर आपके देदें यह याद रखेगा यह आपके पास सिर्फ आपकी आपको remind कराने के लिए होता है गैली एंड अपने स्टेश्ट कर दें ठीक है अब आप इसको बार बार यूज़ कर सकते हैं अगें अगें यूज़ कर सकते हैं कैसे अगें मैंने इ going इसको paste दो टाइमी में इसको paste किया देखें तेनर फिपे किया चाह इंड फिर स्किया और इस्वेज अब इससे क्या होगा देखते हैं है कंप्र स्टार्ट हो रही है देखिए यह रहा और इसका जो बार्डर है में इसको जिलो कर देता हूं कंट्रोल एस किया वापस आप इदर आ जाए प्रिफेश्ट कर डाले अपने आपको तो देखें आपको इसका बार्डर भी दिखाई नहीं देगा आप इमेज का बार्डर अगर चाहते हैं तो मैंने आपको बैठर ताया हूए कैसे हैं तो यहाँ पर आपके पास मुफ्तलिफ पिक्चर्स होंगी मुफ्तलिफ आपको यूरल देख देखें तो आपके पास आपका इस तना करिये पार्डर हो जाएगा ठीक है अब दर श्पेस जज़्दा थी उसमें आपको ते पास किसी गैली की शेयर बनाना चाहेंगे टेबल की थूरू मक्सिद मेरा बैसिक जो यहां पर है वो मेरा टार्गेट यह है कि आपको टेबल का इस्तमाल बताना है ठीक है यहां पर यह चीज़ है कि नीचे से नम्रिंग दियो है यहां पर देखें आप भी से इ expense चाहरा है तो इस नम्रिंग लिए आप क्या करेंगे यह हुड़ार आका। यह फ़्वास की लिफे आपको अशुड़ेंगे लेटा ना प्यर देए हैं यह को कि मैंने क्लोस कर दिया मैं इधर आगया गया एट चैप में बिदी ले ले लेटेंग самой यहां पर टीडी क्लो पेज नमबर ठीक है और यहां पर आजए अब यहां के पास होगी रो में ही कॉल सी ओ एल कॉल स्पेंट स्पेंट इकुल टू हमारे पास किती थी फोर थी इच में तुम्हें सबको अपर से मर्च कर देना है यहां पर आजए और अपते वेशाइट पर रहते हुए रिफेश्ट कर डालें तो देखें आपके पास की मुकमल एक एंग तक आ चुका है ठीक है इसकी सेंटर कर देए इस तरह से यह चीजें आपके पास कैसे बिनाई जा रही है यह भी मैं आपको पता दिया ठीक है तो यह तो था हमारा लेसंस जिसके अंदर पर ने आपको कुछ यह बताया है कि आप एस्टेमेल के अंदर आपके पास कोई पेज कैसे बनाते हो देन उसके बाद आप गैरली के अगर बढ़ाना चाहेंगे उसका आपके पास कैदर के कार होगा तो यह तुमाम चीजें मैंने आपको यहां पर ब क्लियर कर पाएंगे अगर आप रैक्टिस नहीं करेंगे तो आपको यह चीजें सीखने का कोई फाइदा नहीं होगा कुछ समझ नहीं आएगी ठीक है तो दिस्टिनर्स में उमीद करता हूँ कि आपको हमारे इस कोर्स की स्टेफ वाई स्टेफ समझ आ रही होगी और आप प्रैक्टिस भी कर रहे होंगे तो दिस्टिनर्स इंशालला नेक्स लेसिन में फिर हज़र होते हैं कुछ नहीं मालूमात और टिप्स के साथ उससा तक के लिए मैं आपसे अजाज़त चाहूँगा अपती दौर में मुझे याद रखेगा वजीत मालूमात और अपडेट क अपकादमी.com हमारा हम लाइन अबर है 0343 901 7779